हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका computerwiki.online में। और आज के video में मैं आपको बताने जा रहा हूँ earn money online का एक ऐसा तरीका जिससे आप बहुत ही अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। How to earn money online ten dollar minimum per day. आप मिनिमम पर डे का टेन डॉलर तो आराम से कमा सकते हो और इससे लोग पैसा कमाता है। अगर आपके पास कोई स्किल है, अच्छा तरीका, अच्छा खासा स्किल है, जैसे कि फोटोग्राफी का, या फिर अगर आप कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट हो, आपको कंप्यूटर का अच्छा नॉलेज है, आपका बेसिक का नॉलेज है, आपको एक्सेल का नॉलेज है, आपको एक्सेस का नॉलेज है, आपको वेब डेवलपमेंट आता है, आपको एम एस डॉस आता है, आपको आ, कुकिंग आता है, आपको फिटनेस या जिम आता है, तो फिर आपके लिए ये वेबसाइट बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है। अगर मेन चीज़ आपको इंग्लिश बोलना बहुत अच्छे से आता है, बहुत अच्छे से नहीं तो मतलब पास वाले बंदे को आप समझा सकते हो इंग्लिश बोल के, तो फिर ये इस वेबसाइट में आप काम कर सकते हो। और ये एक बहुत ही फेमस वेबसाइट है जिसका नाम आपने 100% श्योर श्योर सुना है इसका नाम, और इस वेबसाइट से आप पैसा कमा सकते हो। तो चलिए video को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है computerwiki.online को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे ऐसे ही अर्निंग का मेथड आपके साथ शेयर करूँगा जो मुझे पता है और आप लोगों को भी मैं बताऊँगा अपने चैनल में। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए चलते हैं। तो वो वेबसाइट है यार udemy। जी हाँ, आपने सही सुना, udemy। Udemy से आप बहुत ही अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो यार, बहुत ही अच्छा खासा पैसा। यहाँ पे एक एक कोर्स का, एक एक कोर्स का जो प्राइस होता है वो होता है आठ हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये। तो एक कोर्स का ऑन एन एवरेज प्राइस अगर आप कोर्स बनाओगे तो उसका प्राइस होगा यार डेढ़ से दो हज़ार रुपये। आपको दो हज़ार रुपये का कोर्स बनाना है यहाँ पे, और दो हज़ार रुपये का कोर्स बना के लोग कितना बेचते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। अगर मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, यहाँ पे अगर मैं टाइप करता हूँ एक्सेल, सॉरी, अगर मैं यहाँ पे टाइप करूँ एक्सेल का कोर्स, अगर मैं यहाँ पे यहाँ से ढूंढूँ तो आपको यहाँ पे देखेगा कि कितना सारा एक्सेल का कोर्स है और वो कोर्स कितना बिकता है और वो लोग पैसा कितना कमाता है ऐसे कोर्स बना के। यहाँ पे कोई भी कोर्स बना सकता है अगर आपके पास नॉलेज हो उस चीज़ का, अगर आपके पास एक्सेल का नॉलेज हो, अगर आपको इंग्लिश बोलना अच्छे से आता है तो फिर आप यहाँ पे कोर्स बना सकते हो। एंड मैं यहाँ पे पहला वाला नहीं दिखाऊंगा क्योंकि पहला वाला तो बेस्ट सेलर है, पहले वाला क्या तो बहुत ही अच्छा कोर्स बिकेगा यार। मैं आपको एक काम करता हूँ, थोड़ा सा नीचे आता हूँ एंड नीचे आके मैं आपको यहाँ पे देखिए the Excel unlimited programmer course, मैं इसको दिखाता हूँ कि इसका कितना सेल हुआ है अभी तक।
ठीक है, इसका कितना अभी तक सेल हुआ है मैं आपको दिखाता हूँ। एंड ये लोग कितना पैसा कमाता है इस तरह की कोर्स बना के, आप वो देख लो। देखिए यहाँ पे एक लाख दो हज़ार एक लाख दो हज़ार तीन सौ अठानबे स्टूडेंट इनरोल है। मैं मान के चलता हूँ कि यहाँ पे एक लाख, चलिए कैंसिल करते हैं। और जो शोर सुनाई दे रहा है आपको तो प्लीज़ इग्नोर करना, क्योंकि शादी है पास के घर में, तो थोड़ा सा शोर तो आएगा यार, मैं कुछ नहीं कर सकता। तो मैं यहाँ पे मान के चलता हूँ कि एक लाख दो हज़ार स्टूडेंट ने इस कोर्स को ख़रीदा है। ठीक है, एक लाख दो हज़ार स्टूडेंट ने कोर्स को ख़रीदा है। और इस कोर्स का प्राइस कितना है? इस कोर्स का प्राइस है आठ हज़ार छः सौ दस रुपये। और udemy में अब से सेल चलता है चार सौ नब्बे रुपये का। तो मैं यहाँ पे ऑन एंड एवरेज मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ कि चार हज़ार रुपये है कोर्स का प्राइस। मैं मान के चलता हूँ कि कोर्स का प्राइस होता है चार हज़ार रुपये या पे तीन हज़ार रुपये, क्योंकि चार सौ नब्बे रुपये में भी लोग खरीदेंगे कोर्स को। तो इस बंदे ने अब तक कितना पैसा कमाया है आप देख सकते हो, कितना पैसा कमाया है इस बंदे ने आप देख सकते हो, तीन करोड़ छः लाख रुपए। जी हाँ, udemy से तीन करोड़ छः लाख रुपए। तो आप क्यों नहीं यहाँ पे महीने का तीन हज़ार रुपये कम से कम कमा नहीं सकते? क्यों आप दस हज़ार रुपये कम से कम यहाँ से कमा नहीं सकते? मैं भी यहाँ पे कोर्स बना रहा हूँ एंड बहुत ही जल्दी आपको मिल जाएगा कोर्स फ्री में। मैं यहाँ पे आपको तो बेच नहीं सकता कोर्स, ठीक है। तो आप क्यों नहीं कमा सकते दस हज़ार रुपये महीने का? आप ट्राई तो करो, मैं आपको बोल रहा हूँ आप ट्राई करो। ट्राई करने में क्या जाता है ना, ट्राई जब तक आप नहीं करोगे तब तक आप नहीं कमा सकते। वैसे ही कुछ फैलाना ढिमकाना वेबसाइट में जाके दस डॉलर पर डे का नहीं कमा सकते आप, इससे कमा सकते हो। इससे आप सात हज़ार रुपये दस हज़ार रुपये तो महीने के कमा ही सकते हो। इतना कॉन्फिडेंस आप में होना चाहिए। तो अब मैंने लेक्चर तो बहुत दे दिया, अब काम यहाँ पे आते हैं। आप लोग मुझसे पूछोगे कि भैया कमाए कैसे, मतलब कोर्स अपलोड कैसे करें, और यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारा कंपटीशन है, तो हम कैसे कोर्स अपलोड करें? क्या हमारा कोर्स सर्च इंजन में आएगा? जी हाँ, बिल्कुल आएगा। आप जैसे गूगल में एसईओ करते हो, udemy में भी आपको एसईओ करना पड़ेगा और उसके लिए टूल भी है, ठीक है। तो वीडियो को आखिर तक देखना कि किस तरह से आप लोगों को udemy में keyword research करना है एंड keyword research करके आपको कोर्स अपलोड करना है, उसके ऊपर कोर्स तैयार करना चाहिए। आपकी नॉलेज अगर कंप्यूटर साइंस में है, आपकी नॉलेज अगर फोटोग्राफी में है, तो कुछ भी कोर्स आप बना सकते हो। तो मैं आपको पूरा स्ट्रेटजी इस वीडियो में लिख के दे दूंगा, इस वीडियो में आपको पूरा रोड, रोड मैप दे दूंगा, आप उससे देख सकते हो। और ये रोड मैप मेरा नहीं है, मेरे टीचर्स का है, ठीक है, वो भी यहाँ पे कोर्स अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले आपको आना पड़ेगा, क्रोम में सर्च करना पड़ेगा udemy Instructor के नाम से।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा udemy Instructor के नाम से एंड यहाँ पे udemy Instructor का ये लिंक खुल के आ जाएगा टीच ऑनलाइन। तो टीच ऑनलाइन इस वाले लिंक पे आप क्लिक करना। इस वाले लिंक पे जब आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे पहुँच जाओगे udemy टीचिंग टीचिंग में। एंड udemy टीचिंग में इस वेबसाइट में पहुँच के आपको ये लिंक ओपन करना होगा। तो मेरा इंटरनेट का स्पीड थोड़ा सा स्लो है तो ये ओपन हो रहा है। तो देखिए आप इस वेबसाइट में आ जाओगे udemy टीचिंग एंड यहाँ पे आपको लिखा दिखा हुआ लिखा हुआ आएगा कि बिकम ए Instructor. तो आपको इस बिकम ए Instructor बटन में क्लिक करना है। बिकम बिकम Instructor बटन में क्लिक करके आप इसका इंस्ट्रक्टर के डैशबोर्ड में पहुंच जाओगे। तो यहाँ पे मैं आ गया हूँ मेरा udemy Instructor डैशबोर्ड में एंड मैंने यहाँ पे udemy में पहले से अकाउंट क्रिएट करके रखा है, इसलिए मैं डायरेक्टली आ गया। आपको udemy में अकाउंट बनाना पड़ेगा, सिंपली साइन अप का फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा और ईमेल में जाके वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, जिस तरह से और वेबसाइट का आप अकाउंट बनाते हो। बस इतना ही करना है, कुछ नहीं करना है। अकाउंट बनाने के बाद आप इंस्ट्रक्टर में लॉगिन कर लेना। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्टर डैशबोर्ड यहाँ पे आ जाएगा। आपको यहाँ पे अपने कोर्स को जो है अपलोड करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे कोर्स अपलोड करना है एंड यहाँ पे क्रिएट योर कोर्स में क्लिक करके आप यहाँ से कोर्स को अपलोड करोगे। लेकिन कोर्स को अपलोड करने से पहले आपको जानना ये होगा कि कौन से कैटेगरी में मुझे कोर्स बनाना चाहिए, क्या मैं जो कोर्स बनाऊंगा उसका लोग खरीदेंगे, उसका एसईओ का कंपटीशन कितना है udemy में। तो आपको ऐसा एक कोर्स बनाना पड़ेगा जिसका डिमांड अच्छा है, कोर्स भी कम है। udemy में आपको इस टॉपिक पे कोर्स बनाना पड़ेगा कि udemy में उसके ऊपर छः या आठ से ज़्यादा कोर्सेस नहीं है। आप सोचो कि udemy में कोई उस स्किल को सर्च करेगा एंड उसको सिर्फ छः या फिर आठ ही कोर्सेस मिलेगा, तो आप चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कि वो आपके कोर्स को खरीदे। अगर एक या दो परचेज भी आपको आता है तो बहुत आता है, बहुत इनकम होता है। एक और दो परचेज में ही आपको बहुत ही अच्छा इनकम होगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे udemy के एसईओ टूल्स का इस्तेमाल करूँगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे देखिएगा टूल, तो टूल में आना है। टूल में आके आपको यहाँ पे दिखेगा मार्केट प्लेस इनसाइट्स। तो मार्केट प्लेस इनसाइट्स में क्लिक करना है। मार्केट प्लेस इनसाइट्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पे udemy का keyword research टूल जो है वो ओपन होके आप लोगों के सामने आ जाएगा। एंड अगर आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा प्रॉमिसिंग टॉपिक्स, मतलब अगर आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाओगे, इस टॉपिक पे अगर आप कोर्स बनाओगे तो उसमें डिमांड अच्छा है, कंपटीशन एकदम कम है, छः या सात ही कोर्स इसमें है। तो आपको जो प्रॉमिसिंग टॉपिक्स यहाँ पे दिखेगा, अगर आप उसमें कोर्स बनाओगे, अगर उसमें आप कोर्स बनाना चाहते हो तो फिर आपका अच्छा खासा अर्निंग होगा, क्योंकि ये सब टॉपिक ट्रेंड्स में है एंड इन पे कोर्स नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इंस्टाग्राम फोटोग्राफी, तो आप इंस्टाग्राम फोटोग्राफी के ऊपर कोर्स बना सकते हो अगर आपको फोटोग्राफी का स्किल है। तो मैं इस कीवर्ड पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आपको जानना, जानना, जान सकते हो कि किसमें इसमें कंपटीशन कितना है, कितना कोर्सेस है। तो आप देखो this is a great opportunity, ठीक है, this is a great opportunity. And देखो यार स्टूडेंट डिमांड हाई पे है एंड कोर्स एंड कंपटीशन कितना है, लो पे। तो इस कोर्स का जो डिमांड है वो बहुत ही ज़्यादा हाई में है एंड इस कोर्स का जो नंबर ऑफ कोर्सेस है वो लो है, मतलब आप इससे अच्छा खासा रिवेन्यू कमा सकते हो। एंड यहाँ पे जो मीडियन रिवेन्यू है वो है ट्वेंटी एट डॉलर एंड जो टॉप मंथली रिवेन्यू है वो है nine hundred and eighty nine dollar month. And आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये कोर्स कितना ट्रेंडिंग में जा रहा है अभी, ये देखिए। एंड आपको यहाँ पे दिखेगा कि इसमें udemy से ज़्यादा लोग खरीदते हैं इस कोर्स को, udemy सर्च में आके ज़्यादा लोग खरीदते हैं। एंड उसके बाद Udemy ads, affiliates, affiliate mark, affiliates आपको कोर्स, कोर्स को प्रमोट करेगा, ठीक है। अगर आप इसके नीचे आओगे तो आपको देखेगा कि इसमें सिर्फ दस कोर्स ही है, इस टॉपिक में सिर्फ दस कोर्स है। यहाँ पे आपको कोर्स का नंबर दिख जाएगा, सिर्फ दस कोर्स है। एंड आप और ये कोर्स इस कीवर्ड पे रैंक है, ठीक है। एंड आपको यहाँ पे दिख भी जाएगा कि किस तरह से आप यहाँ पे जो है रैंक कर सकते हो। तो देखिए कि इसमें रेटिंग्स आपके मैटर करता है, तो आपको रेटिंग्स गेन करना होगा और वो भी कैसे करना होगा मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। अगर आपको फोटोग्राफी नहीं आता तो आप कुछ और सर्च करके देखो, आपको यहाँ पे बहुत सारे रिलेटेड कीवर्ड्स भी आपको दिखने को मिल जाएगा। ये देखिए Instagram marketing, social media marketing, marketing strategies, ठीक है, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अगर मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, अगर मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, चलिए नोड जेएस, मैंने यहाँ पे नोड जेएस सर्च किया एंड देखते कि नोड जेएस में कितना कंपटीशन है। अच्छा, नोड जेएस मैंने लिया नहीं है, ठीक है, अच्छी बात है। चलिए यहाँ से कुछ ले लेते हैं। C S S animations, C S S animations का कोर्स यहाँ पे कीवर्ड मैंने सर्च कर लिया एंड देखिए स्टूडेंट डिमांड हाई है और नंबर ऑफ कोर्सेज एवरेज है, तो हाँ इसमें भी आप बना सकते हो क्योंकि इसका जो सर्व जो कोर्स लेवल है वो एवरेज है एंड जो डिमांड है वो बहुत ही हाई है एंड इसका टॉप मंथली रेवेन्यू one thousand four hundred and seventeen dollar है। तो अगर आप वेब डेवलपर हो आप इस कोर्स को बना सकते हो अगर आपके इंग्लिश अच्छा है तो भी। एंड मैं अगर नीचे आऊँगा तो देखिए इसमें ट्वेंटी कोर्सेस है, इसमें ट्वेंटी कोर्सेस है। निकिल अगर मैं यहाँ पे देखो अदर इंटरेस्टिंग टॉपिक, तो यहाँ पे आपको और भी टॉपिक्स यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे अगर किसी के टॉपिक के नीचे स्टार साइन आता है तो मतलब कि आपके लिए वो एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। स्टार का मतलब मतलब इसमें डिमांड हाई है, कोर्स नहीं है, कोर्स का लेवल लो है। तो देखिए यहाँ पे C S S flex box है और एस वी जी है। अगर मैं एस वी जी में क्लिक करके देखूँ तो देखते हैं कि इसमें कितना डिमांड है एंड कितना जो है कंपटीशन है। मैं आपको यहाँ पे बहुत सारा टॉपिक्स दे रहा हूँ, ठीक है। और मेरे पास अभी इसका जो बारह से चौदह लिस्ट है मैंने तैयार करके रखा है। आपको भी इस तरह से लिस्ट बनाना पड़ेगा। देखिए this is a great opportunity, oh boom guys. इसमें जो डिमांड है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है एंड जो कोर्स है वो लो है। एंड देखिए मीडियन रिवेन्यू वन एक सौ बयालीस डॉलर यहाँ पे जो बिगिनर्स है वो कमाते हैं इस टॉपिक में, ठीक है। तो मतलब ये एक बहुत ही अच्छा प्रॉमिसिंग टॉपिक है एस बी जी। अभी बनाना शुरू कर दो, अगर आपको एस बी जी आता है तो। कन्वर्जन रेट सेवन पॉइंट ज़ीरो है एंड इसमें सिर्फ ट्वेल्व कोर्सेज ही है। तो मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से आपको कोर्स सिलेक्ट करना है, किस तरह से आपको कोर्स सिलेक्ट करना है, राइट। आप इस keyword research टूल के मदद से कोर्स को सिलेक्ट करो, उसके बाद कोर्स बनाओ। जो सेकेंड स्टेप होगा वो होगा कोर्स बनाना। तो पहला स्टेप आपको कोर्स की टॉपिक सिलेक्ट करना है एंड सेकेंड स्टेप आपको कोर्स बनाना है। और याद रहे कोर्स इंग्लिश में हो, अगर हिंदी में हो तो लोग खरीदेंगे नहीं ज़्यादा, ठीक है। इंग्लिश में कोर्स बनाओ। अगर आपको इंग्लिश फ्लुएंटली आता नहीं है बोलना तो आप स्क्रिप्ट लिख लो, उसके बाद कोर्स बनाओ, तो बनाओ, कोशिश आप कर सकते हो। सेकेंड जो स्टेप है वो है कोर्स बनाना, तो आप कोर्स बना लो। एंड थर्ड जो स्टेप है वो है प्रमोट करना। तो पहले जो सबसे पहला मैं आपको बोलूँगा कि आप एक फोर्टी या वन आवर के फोर्टी मिनट्स या वन वन आवर का एक फ्री का कोर्स बनाओ। एस वी जी, अगर मैं आप एस वी जी में एक प्रीमियम कोर्स बनाना चाहते हो तो आप एक काम करो, आप पहले एस वी जी में एक फ्री का कोर्स बनाओ, ठीक है। आप एक फ्री का कोर्स बनाओ, फ्री का कोर्स बना के udemy में अपलोड करो, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फोर्टी मिनट या फिर वन आवर का एक फ्री का कोर्स बनाओ। तो अगर आप फ्री का कोर्स बनाते हो तो आप देखोगे कि आपके कोर्स में बहुत सारा एनरोल्स आएगा, ठीक है, बहुत सारा एनरोल्स आएगा आपके कोर्स में। एंड आप इस कोर्स को प्रमोट भी कर सकते हो, आप इस कोर्स को फेसबुक ग्रुप में प्रमोट कर सकते हो, यूट्यूब में प्रमोट कर सकते हो इस कोर्स को एंड udemy में खुद आपका कोर्स यहाँ पे प्रमोट होगा अगर आपके कोर्स फ्री में है तो। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे एनरोल होगा एंड जब बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे एनरोल होगा तो आप क्या बोलोगे कि अगर आपको मेरा कोर्स अच्छा लगता है तो आप मेरा प्रीमियम कोर्स ले लो। अगर आपके पास 100 स्टूडेंट आता है तो अगर कन्वर्जन रेट एक रहता है तो 100 स्टूडेंट में आपके पास एक स्टूडेंट आपका जो प्रीमियम कोर्स है वो लेगा, ठीक है, आपका जो प्रीमियम कोर्स है वो लेगा। ये था पहला मेथड। दूसरा मेथड क्या है, जब आप देखते हो कि मेरे जो फ्री वाला कोर्स है यार उसमें आ, मान के चलो कि मेरा 6000 स्टूडेंट्स कंप्लीट हो गया और मेरा कोर्स का जो रेटिंग मिला है मुझे वो मिला है 4.5, जो मेरा फ्री कोर्स का रेटिंग है वो मिला है मुझे 4.5। तो आप क्या कर सकते हो, उस कोर्स को पेड कर सकते हो। तो आप जब उस कोर्स को पेड करोगे तो आप देखोगे कि वहां पे स्टूडेंट्स कितना एनरोल है, 600 स्टूडेंट 700 स्टूडेंट पहले से ही एनरोल है एंड उसमें 4.5 का रेटिंग मिला है, तो लोगों को आपके ऊपर ट्रस्ट आएगा एंड आपका कोर्स खरीदेगा। शायद ही महीने का 3 या 4 कोर्स खरीदे, लेकिन उससे आपका अर्निंग आएगा। तो पहला पहला जो स्टेप, तीसरा जो स्टेप है वो है फ्री का एक क्रैश कोर्स बनाओ। अगर आप चाहते हो कि उसको बाद में आप पेड करोगे तो ऑब्वियसली आपको 3 या 4 घंटे का एक अच्छा सा कोर्स बनाना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि उसको मैं बाद में पेड करूँ, अगर आप चाहते हो नहीं मैं उसको लाइफ टाइम में फ्री रखूंगा और एक उसके ऊपर प्रीमियम कोर्स बनाऊंगा जहां से मैं फ्री वाले स्टूडेंट्स को प्रीमियम कोर्स में भेजूंगा, तो ठीक है आप 40 मिनट या 1 आवर का एक कोर्स बना लो एंड उसके बाद आप एक प्रीमियम कोर्स बनाओ एंड जो फ्री के स्टूडेंट्स हैं आप उनको प्रीमियम कोर्स में जाने के लिए कहो। तो ये था ए, आप अर्निंग कैसे कर सकते हो, आप स्टूडेंट कैसे ले सकते हो, इसका पहला मेथड। अब मैं आपको तीसरा मेथड बताऊंगा। तो मैंने आपको पहला मेथड बताया, जो पहला मेथड क्या था कि आप एक फ्री का क्रैश कोर्स क्रिएट करो एंड उसके बाद आप पेड कोर्स में स्टूडेंट को भेजो, ठीक है। और दूसरा कोर्स क्या था कि आप फ्री का एक कोर्स क्रिएट करो, फ्री कोर्स क्रिएट करो एंड then बाद में आप उसको पेड कर दो। एंड तीसरा जो मेथड है वो बहुत ही अच्छा मेथड है, वो है कूपन्स। तो आपको फ्री कोर्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपना प्रीमियम एक कोर्स बनाओ, उसके बाद क्या करो, आप अपने कोर्स में 100 कूपन्स बना लो, 100 फ्री का कूपन्स बना लो कि फ्री का कूपन आप बना लो। उसके बाद क्या करोगे, आप फेसबुक में जाओगे, फेसबुक में जाके आप उन कूपन्स को प्रमोट करोगे, यूट्यूब में जाकर आप कूपन्स को प्रमोट करोगे। तो इससे क्या होगा कि आपका कोर्स प्रीमियम भी है पहले से ही, अगर आपको स्टूडेंट मिल जाता है प्रीमियम में तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। प्लस आपको पास फ्री में भी स्टूडेंट आ रहा है, जो स्टूडेंट्स कूपन लेगा वो फ्री में एनरोल करेगा, उससे क्या होगा आपके पास स्टूडेंट एनरोलमेंट का जो नंबर होगा वो भी ज़्यादा होगा, आपके पास रेटिंग्स आएगा, तो कस्टमर आपके ऊपर बिलीव करेगा एंड आपका कोर्स खरीदेगा। तो ये था तीन मेथड जिसके मदद से आप अपने कोर्स से पैसा कमा सकते हो udemy में अपलोड करके।
तो यहीं तक था। अगर आपको पता नहीं कि फेसबुक में कैसे आप लोग कोर्स को प्रमोट कर सकते हैं तो वो वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो आपको जाना पड़ेगा फेसबुक में। तो मैं फेसबुक ओपन करता हूँ। तो लेट्स सी कि आप फेसबुक से कैसे आपके पोस्ट को प्रमोट करोगे। तो सबसे पहले आपको फेसबुक में आना होगा एंड फेसबुक में आके आपको यहाँ पे सर्च करना होगा udemy, ठीक है, udemy कोर्स आपको यहाँ पे सर्च करना होगा। udemy कोर्स सर्च करने के बाद आपको एंटर कर देना है एंड आपको यहाँ पे बहुत सारा udemy कोर्स का ग्रुप मिल जाएगा जिसमें लाखों लाखों मेंबर्स हो गए एंड आप उस ग्रुप में आपके कोर्स को प्रमोट करोगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास ऑलरेडी वो सब ग्रुप्स ज्वाइंस है। ये देखिए सोलह हज़ार मेंबर, पैंतीस हज़ार मेंबर, चौबीस हज़ार मेंबर। तो मैंने पहले से ही ये सब ग्रुप ज्वाइन करके रखा है, वन लाख मेंबर। तो ये सब ग्रुप्स नहीं है, सॉरी, आपको यहाँ पे ग्रुप देखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे ग्रुप्स में आ जाता हूँ, ग्रुप्स एंड ग्रुप्स में आके आपको उन ग्रुप्स में कोर्स को प्रमोट करना है। आपको लिंक शेयर करना है आपके कोर्स का एंड कूपन कोड आपको शेयर करना है। तो एंड इन सब ग्रुप में आप आसानी से लिंक शेयर कर सकते हो अपने कोर्स का, अगर वो फ्री है तो, ठीक है। आपके कोर्स फ्री है तो आप उसका लिंक इन सब ग्रुप में शेयर कर सकते हो एंड आपको सिंपली ये सब ग्रुप ज्वाइन करके रखना होगा। एंड अगर आपका जो कोर्स है वो वेब डेवलपमेंट का है तो आप वेब डेवलपमेंट का ग्रुप यहाँ से सर्च करके ज्वाइन हो सकते हो। अगर आपका कोर्स जो है वो आ, कुछ जो है एक्सेल के ऊपर है तो आप एक्सेल का ग्रुप यहाँ से ज्वाइन करके रख सकते हो। तो इस तरह से आप फेसबुक से प्रमोट कर सकते हो अपने कोर्स को, कुछ नहीं है। एंड अगर आपको लगता है कि मुझे तो कोई स्किल नहीं आता, आ, मैं कैसे कोर्स बनाऊंगा, और मुझे स्किल आता है लेकिन मैं लोगों को कैसे सिखाऊंगा, तो उसके लिए आप यूट्यूब का हेल्प ले सकते हो। यूट्यूब में आपको बहुत सारा फ्री का कोर्स मिल जाएगा, आप उस कोर्स को देखो, सीखो और फिर अपना कोर्स बनाओ, ठीक है, निकल बनाओ। तो यहीं तक था आज का वीडियो, किस तरह से आप लोग earn money online, how to make money online. मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से आप लोग online earning कर सकते हो, ऑनलाइन इनकम कर सकते हो udemy के मदद से। एंड ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ठोक दो, क्योंकि ऐसे जेन्युइन वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँगा Earn Money Online का। एंड आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मुझे वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो, वीडियो को देखते हो तो। तो गुड बाय एंड मिलते हैं आपसे और एक वीडियो में।